नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से हाजिर हूं मैं एक नई पाम की वीडियो के साथ आपके ही अपने चैनल GO vlogs पे। दोस्तों, सबसे पहले मैं आप लोगों से एक निवेदन करना चाहता हूं और वो निवेदन इस प्रकार से है, जिन व्यूअर्स ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ ही घंटी का एक आइकन होगा, उसको भी दबाना है सबसे पहले पामिस्ट्री से रिलेटेड महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए। और वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आगे आप लाइक वीडियो की भावना में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे। देखो, अगर इस हथेली को हम एक नज़र करते हैं तो मैं बहुत ही कॉन्फिडेंस से कह सकता हूँ कि ये एक ऐसी व्यक्तित्व वाली हथेली है जिसका एक प्रखर व्यक्तित्व हो, जिनकी पर्सनालिटी बहुत सुंदर हो और समाज में जिनको बहुत इज्जत से देखा जाता हो, क्योंकि इसका कलर अपने आप में बहुत ही बिरला कलर कलर है। रेयर हथेलियों में ऐसा कलर होता है। ये लोग जिस तरह की हथेली है, जिस तरह के चिन्ह बन रहे हैं, अपने काम के प्रति जुझारूपन इनका होता है और एक उद्देश्य को लेके ये लोग आगे बढ़ते हैं और उस उद्देश्य की पूर्ति के लिए अपना तन मन सब झोंक लेते हैं। और ज़्यादातर मामलों में मैंने ये देखा है कि ऐसे लोग बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं, बहुत ज़्यादा व्यस्त अवस्था में रहते हैं, पर बहुत सुंदर पर्सनालिटी ऐसे लोगों की रहती है। और ये लोग दोस्तों के लिए भी खास होता है, फ्रेंडशिप जो नेचर होता है इनका, फ्रेंडली बहुत सुंदर होता है और लोग ऐसे व्यक्तित्व के अंदर आकर्षण की शक्ति बहुत ज़्यादा होती है। अगर हम इस हथेली को देखें तो आप देख रहे होंगे एक शानदार हमारी जीवन रेखा की सहयोगी रेखा जो है दिखाई पड़ रही है आपकी हथेली में। आप ये देखोगे तो बहुत ही शानदार रेखा दिखाई पड़ रही है, जो इंगित कर रही है कि आप अत्यंत ही प्रतिभाशाली और तीव्र बुद्धि के स्वामी हैं। सोचने और समझने की शक्ति आप में विशेष रूप से मौजूद है। जीवन में जो निर्णय लेते हैं उसे अंत तक निभाने का भी सामर्थ्य रखते हैं। और ऐसे लोग मैंने विशेष कर देखे हैं, जीवन में कोई एक उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य या लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती तब तक ऐसे लोग विश्राम नहीं लेते हैं। और आपकी जो पर्सनालिटी है अपने आप में अत्यंत प्रभावशाली होती है।
और अगर देखा जाए, सुंदर तरीके से अगर हथेली को देखा जाए तो हमारी ये जीवन रेखा, इससे कुछ रेखाएं निकलकर, कुछ प्रोग्रेस रेखाएं निकलकर और सबसे महान ग्रह, सबसे बड़े ग्रह गुरु से युक्ति बना रही हैं। आप में अच्छी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ लीडरशिप के गुण भी मौजूद हैं, ऐसी ये रेखाएं कह रही हैं। दूसरा, विदेश यात्रा के सुनहरे और सुखद मौके आपको मिले होंगे अपने जीवन में, ये निश्चित है। अगर नहीं मिले हैं तो अब मिलेंगे, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है कि आप करें यात्रा न करें। दूसरा, मैंने सबसे पहले मैं मुख्य मुख्य जो है, जो चिन्ह बहुत सुंदर तरीके से बने हुए हैं, उनको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। दूसरा, अगर हम देखें, ये जो आपका अंगूठा है पीछे की तरफ बहुत सरलता से मुड़ जाता है। परिस्थिति के अनुसार ढलने वाला व्यक्तित्व आपका है और जीवन काल में इच्छा शक्ति बहुत अच्छी रही होगी और तर्क शक्ति भी बहुत सुंदर रही होगी और अभी भी है। अपनी बात एक लॉजिकल तरीके से आप रखते हैं, लोगों को अपनी बातों को समझाने में जो है निपुणता हासिल है, क्योंकि ऐसी बात रखते हैं जो बात एक्चुअल हो, जिस बात का कोई तर्क हो। और इन दोनों के बीच में एक शानदार, आपकी दोनों हथेलियों में देखा है, आंख जैसी आकृति बन रही है, बहुत शानदार दोनों हथेलियों में। ऐसे व्यक्ति बहुत सौभाग्यशाली होते हैं और ऐसे लोगों का अपना घर का सपना पूरा जरूर होता है। या तो पैतृक संपत्ति मिलती है या अपने कमाए हुए पैसों से घर का सुख प्राप्त होता है, अपना घर खरीदते ही खरीदते हैं। दोनों हथेलियों की अंगूठी में बनी हुई है तो आपके अंदर भावुकता भी है, इमोशनल भी होंगे। दूसरी बात, तहजीब पसंद होंगे, अच्छे सलीके से रहना आपको बहुत सुंदर लगता है। थोड़ा दिखावा भी पसंद होगा आपको, मानी अपनी पर्सनालिटी को निखारना, अच्छे से पहनना, सज धज कर रहना, अच्छे से अपनी पर्सनालिटी पर ध्यान देना, अपने को मेंटेन करना, ये जो सारी चीज़ें भी हैं ना, ये आपके साथ जुड़ी हुई हैं। और अंगूठी के साथ साथ अगर उंगलियों पे देखो तो सेम ही चिन्ह बनते हुए नजर आ रहे हैं। ऐसे लोग बहुत ज़्यादा विद्वान होते हैं। आप लोग ने जीवन के सार को समझते हैं, जीवन के मंथन को मथते हुए अपने जीवन को आगे बढ़ाकर ले जाते हैं। किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में आपका मन डूबा रहता होगा और संगीत प्रेमी भी आप जैसे लोग होते हैं।
और हथेली में अगर देखा जाए, बहुत सुंदर स्थिति में आप लोग भी देखिएगा, ये इनकी जीवन रेखा है, ये इनकी मस्तिष्क रेखा है, ये इनकी हृदय रेखा है, इनकी ये भाग्य रेखा है। सुंदर तरीके से एम की आकृति बनी हुई है। सबसे पहले इंगित करती है कि भगवान शिव और माँ पार्वती की विशेष कृपा आपके अंदर है। चाहे आप उनको माने चाहे न माने, मगर उन्हीं लोगों की विशेष कृपा, उन्हीं भगवान की विशेष कृपा आपके अंदर है। शानदार आकृति है। सबसे पहले बताती है कि व्यक्ति बहुत ज़्यादा बुद्धिमान होंगे और ऐसे लोग जिस भी कार्य में अपना हस्तक्षेप करते हैं उसे सफल बनाकर ही पूर्ण करते हैं। ये विशेष गुण होता है इनके अंदर। और तीव्र मस्तिष्क होता है। अगर बिजनेस में होंगे तो अच्छे पार्टनर। हाँ, आप दोस्तों और रिश्तेदारों के प्रति सदैव ईमानदार रहेंगे और रहते आए होंगे। दोस्तों के लिए भी ऐसे लोग बहुत खास होते हैं। दूसरी बात, अगर धन की अगर बात की जाए तो ये रेखा व्यक्ति को जो बहुत अच्छी मात्रा में धन अर्जन करवाती है, वो करवाती है आपको 35 से लेके 55 आयु की उम्र तक। उसके बाद, बाद व्यक्ति अब अपनी इच्छा अनुसार अपने आराम से धनार्जन करता है। उसको ज़रूरत हो तो करे, नहीं हो तो ना करे, मगर वो करता है, धनार्जन करता है, क्योंकि भगवान की, शंकर की विशेष कृपा इन लोगों पे होती है। और दूसरी बात यह है कि शादी के बाद ऐसे लोगों का धनार्जन बढ़ जाता है और लाइफ पार्टनर जो होता है उसके लिए बहुत ज़्यादा लकी ये लोग होते हैं, बहुत ज़्यादा लकी होते हैं ये लोग उनके लिए। ये आकृति बहुत कुछ बताती है। और धन की अगर हम बात करें तो इसमें जो है गुरु और शुक्र को देखा जाता है। ये पुष्ट अवस्था में हो तो गुरु हमें धन देता है, शुक्र हमें विलासिता देता है, लग्जरियस लाइफ देता है। दोनों ही पर्वत आपके बहुत सुंदर हैं। और मान सम्मान प्रतिष्ठा बढ़ाने के लिए सूर्य भी आपका बहुत सुंदर है, काम को विस्तार देता है, प्रसिद्धि देता है। और इसमें एक चिन्ह भी बना हुआ है, दाम्पत्य जीवन को ये अच्छा रखता है। ऐसे व्यक्तियों का दाम्पत्य जीवन बहुत सुंदर रहता है, बहुत अच्छा रहता है। अब हम आपके ग्रहों की ओर चले, आपके ग्रह क्या कहते हैं उससे पहले थोड़ा हथेली पे एक नज़र डालते हैं। अगर हथेली पे देखा, मैंने पहले की वीडियो में भी बताया है, यदि हमारी हथेली पे चाहे अच्छी रेखाएं हों चाहे बुरी रेखाएं हों, अगर बहुत ज़्यादा रेखाओं का जाल बनता है जैसे हथेली में दिखाई दे रहा है, विशेषतर इस जगह पे, ये तो ये थोड़ा सा व्यक्ति को संघर्ष की स्थिति, उलझन की स्थिति पैदा करता है, थोड़ा सा मानसिक परेशानी देता है, हल्के रूप में दे चाहे ज़्यादा रूप में दे। व्यक्ति सोचता ज़्यादा है, चिंता भी ज़्यादा करता है और ऐसे पर्वत पे थोड़ा सा चंद्रमा पे इस तरह से ज़्यादा लाइनें आ जाएं तो थोड़ा नींद में जो है डिस्टर्ब होता है ऐसे व्यक्तियों का, हल्के रूप में ये बताता है। दूसरा, आर्थिक मामला बहुत अच्छा होते हुए भी थोड़ा सी कमी नजर आती है। व्यक्ति को थोड़ा सा मानसिक चिंता, निंद्रा का ना आना, ये चीज़ थोड़ा ज़्यादा हो जाती है और संघर्ष और उलझन अपने आप में बढ़ जाती है और कहीं ना कहीं उलझन की स्थिति थोड़ा पैदा हो जाती है, डिसीजन लेने की क्षमता थो, पे थोड़ा असर पड़ता है और थोड़ा सा हल्का क्रोधीपन भी व्यक्ति के अंदर आने बैठ जाता है। ये चीज़ें जो है ये छोटी छोटी रेखाएं अति मात्रा में होने पे देती है। अब ग्रह नक्षत्र क्या कह रहे हैं उस ओर हम जाते हैं। देखिए, ये हमारा अंगूठा है और इसके नीचे के इस भाग को हम शुक्र कहते हैं। शुक्र पर्वत इसको माना जाता है, भौतिक सुख का। और इससे हम ये भी देखते हैं कि फैशन में कितना रुझान है, नए कपड़ों में नई तरीके की चीज़ें जो आजकल चलन में हैं, और साथ-साथ ये हमारे परिवार का भी कारक होता है। और हमारे समुद्र शास्त्र में इस स्थान को भद्री स्थान भी कहा गया है, मतलब भाई बहनों का स्थान। और ये सुख का भी कारक होता है। देखिए, ये शुक्राचार्य जी हैं और शुक्राचार्य जी जो है ना, दैत्यों के गुरु हैं। पौराणिक जो मान्यता है उसके अनुसार ये शुक्राचार्य जी दैत्यों के गुरु हैं। और हमारी हथेली में इससे भौतिक सुख हुआ, आदमी की पर्सनालिटी हुई, लग्जरियस जीवन हुआ, पैसा हुआ, विलासिता हुआ, ये सारी चीज़ें इससे देखते देखे जाते हैं। आपका वैवाहिक जीवन किस तरह से चल रहा है, क्योंकि ये कलत्र कारक भी इसको मानते हैं, मैरिटल लाइफ का मालिक भी इसी को मानते हैं। अगर देखा जाए आपका ये पर्वत बहुत सुंदर रूप से उभार लिए हुए है तो ये विलासिता आपको दे रहा होगा, तेज लिए हुए है तो आप भी तेजस्वी होगा। और सबसे बड़ी बात है आपका चेहरा भी बहुत सुंदर होगा। सुंदरता हुआ, आकर्षण हुआ, आपके अंदर विद्यमान होगा। और दूसरी चीज ये दे रहा है कि कैसी भी परिस्थिति हो, हर परिस्थिति को हंसते हंसते झेलने की क्षमता भी आपके अंदर होगी। वर्टिकल लाइन दे रहा है तो बता रहा है कि अपने काम के प्रति जुझारूपन व्यक्ति के अंदर निश्चित मात्रा में होगा और एक प्रतिष्ठित और एक बहुत प्रभावशाली व्यक्तित्व आपका निखर कर आ रहा है, बहुत सुंदर व्यक्तित्व होगा।
माने देखने में आप बहुत सुंदर होंगे, आकर्षण होगा आपके अंदर, एक व्यक्तित्व की झलक होगी आपके अंदर। और जो आपकी जीवन रेखा है बहुत सुंदर तरीके से पीछे की ओर आ रही है, बहुत ही सुंदर जो है इस तरह से पीछे की ओर जा रही है और बहुत घुमावदार आ रही है। तो व्यक्ति जो है धनाढ्य भी होता है और परिवार के प्रति ऐसे व्यक्तियों की समर्पण की भावना होती है और जीवन निरंतर जो है संघर्ष के साथ ही बढ़े मगर प्रगति जरूर करता है। दूसरी चीज अगर हम देखते हैं, इसमें एक रेखा इधर को भी आ रही है। व्यक्ति जो है विदेश यात्रा भी अपने जीवन में जरूर करता है। एक रेखा अगर हम देखें तो इस तरह से जा रही है जिससे व्यापार रेखा कहते हैं। ये व्यक्ति को व्यापारिक बुद्धि देती है और पूरा अगर ये यहाँ तक पहुँच जाती है निर्विरोध रूप से तो बहुत ही अचानक बड़ा लाभ ये व्यापार में देती है और उत्तम स्वास्थ्य व्यक्ति का रहता है। ऐसे व्यक्तियों का बहुत उत्तम स्वास्थ्य रहता है। छोटी मोटी तो ये देखो, ये थोड़ा सा सर्दी, जुकाम, नजला, खांसी या इस तरह की छोटी मोटी चीज़ें ये हमेशा देते रहते हैं। कभी कभार इसकी शिकायत रह सकती है, मगर बड़ी बीमारियां जो है ये रेखा अगर सुंदर हो तो नहीं देती है। दूसरी माइंड रेखा देखें तो बहुत सुंदर तरीके से कहीं ना कहीं जो है चंद्रमा से मिलान किए हुई है और यहाँ देखें तो मंगल के गुण इसमें आ रहे हैं। देखिए, जब मस्तिष्क रेखा किसी ग्रह से युक्त बनाती है ना, सहज भाव है कि मस्तिष्क का उस पर बहुत ज़्यादा प्रभाव पड़ता है। अब ये चंद्रमा है, चंद्रमा से अगर युक्ति बनाती है या तो व्यक्ति चिंतातुर ज़्यादा रहता है या धर्म का स्थान भी है, यात्राएं भी इसी से हम देखते हैं, तो व्यक्ति जो है बड़ी और सुखद यात्रा भी कर सकता है। ये जीवन में जरूर होता है, लंबी और हवाई यात्रा का मौका देती है। तीसरी चीज है, बृहस्पति जैसे बुलंद अवस्था में दिखाई पड़ रहा है, मंगल जैसे बुलंद अवस्था में दिखाई पड़ रहा है, तो व्यक्ति जो है किसी न किसी आर्ट में, किसी न किसी कला में उसका मन हमेशा डूबा रहता है और व्यक्ति पॉजिटिव सोचता है, क्योंकि ये पराक्रम दे रहा है, ये कल्पनाएं दे रहा है और ये मिल रही हैं मस्तिष्क से। छोटी सी समझने की चीज है। हृदय रेखा देखें तो शनि और जो है गुरु का प्रभाव पड़ रहा, तो व्यक्ति थोड़ा सा आदर्शवादी जीवन पद्धति का होता है, दिल से ज्यादा सोचता है।
और जैसे जैसे व्यक्ति प्रौढ़ होता जाता है, दिल से ज़्यादा सोचने भी बैठ जाता है। यहाँ पे इस तरह से चिन्ह बनना कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति अचल संपत्ति का लाभ प्राप्त करता है, अपनी कमाई से भूमि का लाभ जरूर प्राप्त करता है, प्लॉट वगैरह या जमीन का टुकड़ा जरूर खरीदता है। अगर हम आपके मंगल क्षेत्र को देखें, निम्न मंगल को, तो व्यक्ति जो है एनर्जेटिक स्वभाव का होगा, स्फूर्ति और ऊर्जा होगी और इसमें भी कहीं ना कहीं जो है सुंदर वर्ग का निशान जो है बनता हुआ दिखाई दे रहा है। ये भूमि और भवन का लाभ ही देता देता है, वही जो है हमारा मंगल होता है। अचल संपत्ति का हंड्रेड परसेंट आपको लाभ मिलेगा या मिल चुका होगा। थोड़ा काफी रेखाएं हैं, थोड़ा मन को चिंतातुर करता है ये। रेखाएं ज़्यादा होने पे व्यक्ति को मन को डिस्टर्ब करता है और कहीं ना कहीं ये बहुत ज़्यादा उभार ले जाए तो व्यक्ति थोड़ा क्रोधीपन में आ जाता है, ऐसा स्वभाव ये बना देता है और थोड़ा सा निर्णय लेने की क्षमता पे असर डालता है जब बहुत सारी रेखाएं इस तरह से आ जाती हैं तो। मगर ये रेखाएं जब अपना प्रभाव खत्म करने बैठ जाती, व्यक्ति फिर अपने स्वाभाविक अवस्था में आ जाता है। अगर हम बात करते हैं, धार्मिक भावनाएं भी आपके अंदर बहुत सुंदर मात्रा में होगी और स्वयं भी उन्नति करेंगे, जो आपके संसर्ग में आएगा उसे भी उन्नति करने में सहायता प्रदान जरूर करेंगे, क्योंकि ये बृहस्पति है, ये गुरु है और गुरु अगर देखा जाए आपके हथेली में पुष्ट अवस्था में है। और गुरु क्या चीज़ है? गुरु है जो हमारे पांच तत्व होते हैं, उन तत्वों में ये बृहस्पति जी आकाश तत्व के अधिपति होते हैं। पृथ्वी है, जल है, अग्नि है और वायु है ना, इन चार तत्वों को जो तत्व अपने अंदर समाहित करता है या बाकी चार तत्वों से बड़ा होता है, वो होता है आकाश तत्व। और हमारे ये बृहस्पति जी इसी आकाश तत्व के मालिक हैं, इसी आकाश तत्व के अधिपति हैं। इसीलिए आकाश जितना व्यापक है ना, जितना विराट है ना, हमारा बृहस्पति जी का प्रभाव भी हमारे जीवन पे उतना ही व्यापक है और उतना ही विराट होता है। और नौ ग्रह हैं जो हमारे, उन नौ ग्रहों में इनको गुरु माना जाता है। तो इसकी आवश्यकता सबको है, अच्छी शिक्षा के लिए, बुद्धि के लिए और व्यापार के लिए और संस्कार के लिए ये बहुत ज़रूरी होता है। अगर यहाँ पे देखें तो इस तरह से एक जो है कहीं ना कहीं निशान बन रहा है और यहाँ पे देखिए रेखाएं ऊपर की ओर जा रहे हैं, तो व्यक्ति कहीं ना कहीं धर अध्यात्म के मामले में भी बहुत ज़्यादा प्रतिष्ठित अवस्था में आ जाता है अगर कोशिश करे तो। बहुत सुंदर है आपका।
अगर हम बीच वाली उंगली को देखें लंबी है तो व्यक्ति कहीं ना कहीं विवेकपूर्ण और बुद्धिमत्ता से काम लेने वाला व्यक्ति होता है। अगर हम देखते हैं आपका शनि का पर्वत बहुत सुंदर फैलाव स्थिति में शनि का पर्वत है, मगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा बैठ जाता है तो वर्तमान समय में कहीं ना कहीं शनि थोड़ा सा अड़चनों का सामना करवाता है। चाहे नौकरी कर रहे हो, चाहे व्यवसाय कर रहे हो, चाहे शारीरिक समस्या हो, हल्के रूप में ये देता है, चाहे आर्थिक समस्या हो, क्योंकि ये भाग्य स्थान भी है और नौकरी का मालिक भी इसी को मानते हैं और आपकी हृदय रेखा भी यहीं से होके निकल रही है, तो थोड़ा ना थोड़ा कहीं ना कहीं ये अपना परिणाम जरूर देगा। यहाँ पे कट का भी एक निशान आ रहा है, तो बकरी भी जब होता है व्यक्ति के हथेली में तो वो चौकोर घूमना शुरू कर लेता है, तो व्यक्ति को थोड़ा ना थोड़ा अपने जाल में फंसाना शुरू कर लेता है। इसका मैं उपाय दूंगा, निश्चित तौर पे करिएगा, बहुत अच्छा फायदा आपको होगा। अगर हम आपकी ये देखें, सूर्य की उंगली लंबवत खड़ी है, यश और कीर्ति हो उसके प्रति सदैव झुकाव है मन में, यश पाने की, प्रसिद्धि पाने की, और ऐसे लोगों का सम्मान भी लोग बहुत अच्छा करते हैं। सूर्य का पर्वत आपका बहुत सुंदर अवस्था में है, लंबवत खड़ा, ये उंगली तो लंबवत खड़ी है, मगर इसमें भी एक रेखा इंगित हो रही है जो गद्दी देती है, यश देती है, सब चीज़ की प्राप्ति करवाती है। और ऐसे लोगों का काम का विस्तार भी बहुत अच्छा होता है। कहीं ना कहीं अगर इस तरह का बन रहा है तो ऐसे लोग मल्टीपल सिटी में बिजनेस करते हैं, इनका बिजनेस का फैलाव बहुत अच्छा होता है। ये ऊर्जा का भी कारक है, ये विस्तार का भी कारक है। आपका सूर्य बहुत सुंदर है, बहुत कम लोगों का सूर्य ऐसा होता है। अगर हम कनिष्ठा उंगली देखें तो लंबवत खड़ी है, बहुत सुंदर और बहुत लंबी खड़ी है। कम्युनिकेशन, ऐसे लोगों का कम्युनिकेशन स्किल्स बहुत अच्छा होता है। वाणी की शक्ति बड़ा मधुर होती है और ये पैकेजिंग का मालिक है, तो कहीं ना कहीं जो है व्यक्ति का व्यक्तित्व भी बड़ा सुंदर होता है। अपनी बात को ऐसा व्यक्ति बहुत प्रभावशाली ढंग से रखता है। कहाँ पे क्या बात रखनी है, कैसे रखनी है, किस तरह से रखनी है और कब रखनी है और किसके सामने कौन सी बात रखनी है, ये बहुत अच्छी तरह से ऐसा व्यक्ति जानता है। दूसरी बात है, हर कार्य को एक योजना के अनुसार करता है, सोच समझ के करता है। जीवन के मंथन को किस तरह से मथना है, जीवन के सार को समझते हुए ये व्यक्ति बहुत आगे बढ़ जाते हैं। दूसरे के मन में क्या चल रहा है ये बहुत जल्दी भांप लेते हैं उस चीज़ को। और जीवन का जो अनुभव है ना, इन लोगों को बड़ा ज़्यादा रहता है। बेसिक जो नॉलेज है हर चीज़ के बारे में, जिस चीज़ के बारे में भी नॉलेज रखते हैं, डीपली उस नॉलेज को रखते हैं और आकर्षण की क्षमता इन लोगों के अंदर बहुत तीव्र मात्रा में होती है। अगर इनके भीतर कोई कष्ट, कोई परेशानी भी चल रही होगी ना, जल्दी तक, जल्दी से आप भांप नहीं सकते हैं। ये जाहिर ज़्यादा नहीं करते हैं। ये हमेशा खुश दिखने वाले, आकर्षक दिखने वाले, मेंटेन दिखने वाले व्यक्ति होते हैं और इनको पता होता है कि क्या करना है क्या नहीं करना है। निम्न मंगल देखें, उच्च मंगल तो बहुत सुंदर है। रेखा इस तरह से जा रहे हैं, थोड़ा ओजपूर्ण व्यवहार होता है, जिससे मिलते हैं अपने छाप छोड़ जाते हैं। चंद्रमा देखें, चंद्रमा जो है ठीक है, खूबसूरत होंगे, खूबसूरत सोच के मालिक भी होंगे। थोड़ा सा यात्राएं थोड़ा ज़्यादा हो सकती हैं या की होंगी जीवन में। थोड़ा सा मन कभी कभी थोड़ा खराब सा रहता है, जी नहीं लगता है कभी कभी किसी काम में, थोड़ा भटकता रहता होगा। अगर हथेली में ऐसा है तो, यदि हाथ टेढ़ा करके ऐसा रखा है और तब हो रखा है वो चीज़ अलग है, तब तो चंद्रमा खूबसूरत है, तब मन को बहुत अच्छा रखता है, अच्छी सोच रखता है, भविष्य के लिए बहुत सुंदर योजनाएं ऐसे व्यक्ति बनाता है। मगर ये थोड़ा सा इस तरह से है तो थोड़ा सा नींद में थोड़ा प्रॉब्लम आती है ऐसे व्यक्ति की, भावुकता ज़्यादा रह सकती है, इमोशनल ज़्यादा हो सकते हैं और मन थोड़ा ख़राब रह सकता है। और मन का जो सिस्टम जुड़ा हुआ है हमारा पाचन तंत्र से भी जुड़ा हुआ है, तो हमारा थोड़ा पाचन तंत्र थोड़ा कमज़ोर पड़ सकता है इस वजह से। चंद्रमा के बहुत सुंदर उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। भाग्य रेखा को देखें तो भाग्य रेखा बहुत सुंदर शनि पर्वत तक जा रही है। ऐसी रेखा जीवन काल में निरंतर प्रगति देती है। वाहन का और मकान का सुख इन लोगों को जरूर मिलता है। दूसरी चीज़ देखिए, यहाँ पे थोड़ा अगर काट रही हैं, थोड़ा इसका प्रभाव थोड़ा कम हो सकता है, मगर ऐसे लोगों का डेली अर्निंग होती है। थोड़ा सा अगर हम हथेली में देखें, थोड़ा संघर्ष तो चल रहा है, हल्की मानसिक परेशानी भी चल रही है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी उस रूप से थोड़ा अभाव की स्थिति दिखा रहा है, मगर उतना ज़्यादा नहीं। और थोड़ा अगर चंद्रमा खराब है, थोड़ा मन की स्थिति और पाचन तंत्र की स्थिति में थोड़ा सा फर्क ला सकता है। अगर मणिबंध देखें, बहुत सुंदर मणिबंध है।
बहुत ही जो जीवन का बेसिक चीज़ है वो बहुत परिपक्व है। अगर देखा जाए तो हमने आपकी हथेली के सभी लाइनों का, हथेली के आकार का, हथेली का रंग का, अंगूठे का, अंगूठे में बनने वाले चिन्हों का, मणिबंध का, सभी का विश्लेषण करके आपको बताया है। फिर भी कुछ रह जाता है, आप मुझे व्हाट्सअप कर लीजिएगा, मैं उसका आंसर ज़रूर दूंगा। साथ में उपाय भेज रहा हूँ, आप दिए गए अनुसार, विधि के अनुसार उन उपायों को ज़रूर करिएगा, निश्चित ही जीवन काल में जो है फायदा होगा।
तो एक छोटा सा विश्लेषण था। अगर आपको भी अपनी हथेली का विश्लेषण करवाना है तो दिए गए नंबर पे आप फ़ोन कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। हाँ, जाने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।